Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप अपने कंप्यूटर को शटडाउन कर सकते हैं, वो भी आप स्पेसिफिक टाइम में। जैसे कि अगर आप चाहते हैं कि हमारा कंप्यूटर आधे घंटे बाद शटडाउन हो ऑटोमेटिकली, तो उसे आप कैसे कर सकते हैं इस वीडियो में मैं वही बताऊंगा। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारे साथ कभी-कभी ऐसी सिचुएशन आ जाती है कि हमें कंप्यूटर को एक घंटे बाद बंद करना होता है और हमें पहले कहीं जाना होता है। तो उस कंडीशन में ये ट्रिक हमारा काम करेगा कि जैसे मैं चाहता हूँ कि मेरे कंप्यूटर में कुछ डाउनलोडिंग का काम चल रहा है और मुझे अर्जेंट काम में अभी ही निकलना है और उसके बाद मैं कंप्यूटर के पास नहीं आना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि ये ऑटोमेटिक शटडाउन हो जाए आफ्टर डाउनलोडिंग। तो देखते हैं कैसे करते हैं। तो उसके लिए आपको देखना पड़ेगा कि आपका डाउनलोडिंग का समय जो है कितना मिनट का चल रहा है, यानी कि उसमें एस्टिमेट टाइम जो है दिखा देता है कि एक घंटे तक आपका जो है डाउनलोडिंग कंप्लीट हो जाएगा। तो आप कंप्यूटर को एक घंटे बाद का आप कमांड दे सकते हैं कि एक घंटे के बाद हमारा कंप्यूटर शट डाउन हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डेस्कटॉप पे आना है और यहाँ पे राइट क्लिक करके आपको न्यू पे जाना है। उसके बाद आपको एक शॉर्टकट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पे आ गया हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक कमांड लिखना है शटडाउन, सारे स्मॉल में ही हो तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, कैपिटल में भी चलेगा लेकिन आप स्मॉल में ही लिखें शटडाउन। उसके बाद एक हाइफन दें, उसके बाद एस, फिर उसके बाद स्पेस दें, फिर हाइफन टी, और उसके बाद आपको टाइम देना है सेकंड का, ठीक है। शटडाउन माइनस एस का मतलब होता है कि मैं शटडाउन करना चाहता हूँ, और माइनस टी का मतलब है टाइमर कि कितने टाइम के बाद हमारा ये शटडाउन हो। तो टाइम हमें जो है सेकंड में देना होता है। अब सेकंड हम कैसे कैलकुलेट करेंगे कि जैसे हमें आधे घंटे में बंद करना है, ठीक है। तो आधे घंटे में बंद करना है तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सिक्सटी, सिक्सटी सेकेंड बराबर होता है एक मिनट का, ठीक है। तो मैं सिक्सटी इंटू सिक्सटी कर देता हूँ, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे एक घंटा का हो गया है ये, ठीक है। यानी कि छत्तीस सौ सेकेंड बराबर एक घंटा होता है। तो अगर मुझे आधे घंटे का करना है तो यहाँ पे डिवाइडेड बाई टू कर देते हैं, तो यहाँ पे अठारह सौ सेकेंड, अठारह सौ सेकेंड यानी कि आधे घंटे में हमारा कंप्यूटर शट डाउन हो जाएगा। अगर आपको दो घंटे में, एक घंटे में करना है तो आप इसे फिर से अट्ठारह सौ प्लस कर दें इसमें, ठीक है। तो यानी कि छत्तीस सौ सेकेंड यानी कि एक घंटे बाद हमारा कंप्यूटर शट डाउन हो जाएगा। दो घंटे बाद करना है तो आप इसे दो से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो मैं अभी छत्तीस सौ सेकेंड ही लेता हूँ। इससे क्या होगा कि एक घंटे बाद हमारा कंप्यूटर शट डाउन हो जाएगा। अब इसे करते हैं नेक्स्ट, और इसका नाम रख दें आप कुछ भी, ऑटो शट डाउन, ठीक है। आप ब्रैकेट में लिख सकते हैं वन आवर, जिससे कि आपको पता रहेगा।
ठीक है, वन आवर। आप इसका बहुत सारे कमांड आप दे सकते हैं, एक आवर का बना लो और आधे घंटे का बना लो, दो घंटे का बना लो। तो जिससे आपको एक घंटे के लिए करना है तो एक घंटे वाले पे क्लिक कर दो, और दो घंटे के लिए करना है तो दो घंटे वाले पे क्लिक कर दो। ठीक है, तो अब ये हमारा रेडी हो गया है। ये आप इसका आइकन भी चेंज कर सकते हैं, जैसे ये आइकन सही नहीं लग रहा तो यहाँ पे चेंज आइकन पे आके और आपको यहाँ से आप कुछ भी कोई सा भी दे सकते हैं। यहाँ से मैं ये अर्थ का दे देता हूँ, देख सकते हैं उस वाले पे अर्थ वाले पे क्लिक नहीं हुआ था, मेरे कंप्यूटर वाले पे क्लिक हो गया था। तो इस पे आप जब भी क्लिक करेंगे यानी कि डबल क्लिक करेंगे तो हमारा जो है ऑटोमेटिक ये शट डाउन होने के लिए कमांड मिल जाएगा इसे। ठीक है, तो मैं दिखा देता हूँ आपको इसे। इस पर आपको बस सिंपल डबल क्लिक करना है और जैसे मैंने डबल क्लिक किया तो आप देख सकते हैं यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, you are about to sign out, Windows will shut down in sixty minutes. ठीक है, तो सिक्सटी मिनट में जो है हमारा computer shut down हो जाएगा। अगर आप इसे एक सेकंड का करेंगे तो फटाक से ये हमारा शट डाउन हो जाएगा। ठीक है, लेकिन अभी सिक्सटी सेकेंड है, सिक्सटी मिनट है, तो यानी कि छत्तीस सौ सेकेंड हमने दिया था इसमें, तो ये एक घंटे बाद शट डाउन होगा। ठीक है, तो उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.